Bihar school examination board का जो रिजल्ट है 2024 का आने जा रहा है, यानी कि 2024 में मैट्रिक और इंटर का एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ चुकी है। जिस चीज़ का आपको बड़ी बेसब्री से इंतजार था वो चीज़ अब आपके सामने आने वाला है। जो रिजल्ट आने की प्रक्रिया बिल्कुल अभी ठंडे बस्ते में पड़ी हुई थी, जिस पर कोई काम नहीं हो रहा था, कोई अपडेट नहीं अंदर से आ पा रहा था, अब सारी बातें बिल्कुल स्पष्ट खुलकर सामने आ चुकी हैं। आप सबको पता है कि भाई matric ka result आने से पहले, inter ka result आने से पहले होता है topper verification. इस साल 2024 का Toppers verification जो है ना वो अभी तक नहीं हो रहा था, लेकिन ये Toppers verification अब शुरू कर दिया गया है। जी हाँ, ये Toppers verification अब शुरू कर दिया गया है। 18 मार्च को मैंने आपको सूचना दी थी कि 18 मार्च को पूरे राज्य बिहार भर के अंदर जितने भी बच्चे जो इंटर के टॉपर लिस्ट में शामिल है उन सभी की कॉपियों को मंगवाया गया है। कॉपी जो उन्होंने एग्जाम में लिखा, कॉपी जो उन्होंने प्रैक्टिकल एग्जाम के दौरान लिख करके जमा किया। यहाँ पर मैं स्पष्ट कर दूं कि प्रैक्टिकल की कॉपी वो वाली नहीं मंगवाई जाती जो आप बना करके जमा करते हैं, बल्कि जो बोर्ड से कॉपी आती है जिसमें आप लिखित एग्जाम देते हैं वो वाली कॉपी मंगवाई जाती है। तो एग्जाम की कॉपी, प्रैक्टिकल कॉपी, ये सारी कॉपियाँ 18 तारीख को, 18 मार्च को bihar board के पटना कार्यालय में पहुंच चुकी हैं। उन सभी कॉपियों को वहां मंगाने के पीछे कारण यह होता है कि टॉपर लिस्ट में शामिल सभी बच्चों की हैंडराइटिंग मिलाई जाती है, उनके लिखे हुए आंसर्स को, उनके मिले हुए नंबर को दोबारा चेक किया जाता है, उनकी योग्यता नापने के लिए, उनके अंदर की क्षमता को आंकने के लिए ये सारे प्रोसेस अपनाए जाते हैं। कॉपी पहुंच चुकी है, बच्चों को 18 तारीख को ही कॉल करना शुरू कर दिया गया। bihar board से 18 मार्च को ही बच्चों को कॉल करना शुरू कर दिया गया। किसी को 20 तारीख को बुलाया गया, किसी को 21 तारीख को बुलाया गया है, किसी को 22 मार्च को बुलाया गया है। यानी 20, 21, 22 तीनों दिन बच्चों को Toppers verification के लिए बुलाया गया है। वहां उनको टाइम दिया गया, आपको 10 बजे से पहले पहले हर हाल में बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के पटना ऑफिस में पहुंच जाना है। उनको यह भी निर्देश दिया गया कि आपको आना है तो अपने साथ अपना आधार कार्ड लेके आना है और अपना एडमिट कार्ड लेकर के आना है, इसके अलावा कुछ नहीं। उनको यह भी कहा गया कि आपको आने जाने का पूरा खर्च मिलेगा, आपको आने जाने का यानी कि जो यात्रा भत्ता होता है, ट्रैवल अलाउंस होता है, वो मिलेगा आपको, नाश्ता पानी खाना सब कुछ का इंतजाम रहेगा। यानी सारी चीज़ें, सारा यूं समझिए कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने Toppers verification के लिए जो बच्चों को बुलाया बिल्कुल अपने खर्च पे बुलाया है और हर साल यही होता है, ये ऐसा कुछ पहली बार नहीं हो रहा है। तो मतलब ये अब स्थिति साफ हो चुकी है कि Toppers verification में 20, 21, 22 तीन दिन बिल्कुल कंफर्म हो चुके हैं कि ये तीन दिन Toppers verification चलेगा और तीन दिन में अगर मामला खत्म हो गया, सारे बच्चों का Toppers verification हो गया, तो अब 23 हो या 24 हो, ये दो दिन बचते हैं होली से पहले, और इन दोनों में से किसी एक दिन भी रिजल्ट इंटर का आ सकता है। यानी inter ka result आने का डेट जो है उस पर जो एक संशय बना हुआ था, कंफ्यूजन बना हुआ था, वो काफ़ी हद तक क्लियर हो गया है। inter ka result 23 या 24 मार्च 2024 को आने की बहुत प्रबल संभावना है, बहुत बड़े चांसेस हैं, ज़्यादा चांसेस हैं कि या तो 23 मार्च को inter ka result आ जाए या फिर 24 मार्च को inter ka result आ जाए। तो inter ka result कब आएगा ये तो आपको कंफर्म समझ में आ गया होगा, क्योंकि topper verification फाइनली शुरू हो गया है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो कुछ भी मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे चैनल से जो सूचना आपको मिलती है इसमें कहीं कुछ फेक नहीं होता। जब तक मैं खुद 100% कंफर्म नहीं होता आप तक कोई भी सूचना मैं नहीं पहुंचाता। इसलिए मैं जब बोल रहा हूं तो ये मान के चलिए कि ये 100% कंफर्म है, आपको मैं 100% कंफर्म ही सूचना दे रहा हूं। तो ये तो हो गई inter की बात कि inter ka result कब आएगा। मैट्रिक वाले बच्चे भी बड़े बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं भाई कि उनका रिजल्ट, मैट्रिक वाला रिजल्ट कब आएगा। देखिए मैट्रिक का रिजल्ट जैसा कि होली से पहले अगर रिजल्ट आ गया inter वाला, तो inter वाले रिजल्ट के जारी होने के ठीक तुरंत बाद मैट्रिक का भी topper verification शुरू हो जाएगा। और मैट्रिक के रिजल्ट को तैयार करने का काम काफ़ी हद तक खत्म भी हो गया है। जो ओ एम आर के स्कैनिंग वगैरह है वो सब कंप्लीट हो ही चुका है, नंबर मार्किंग वगैरह सब बन ही चुका है, यानी वो, वो भी अंतिम चरण में है, लेकिन बस है उसमें कि भाई inter जब तक खत्म नहीं होगा मैट्रिक का रिजल्ट कैसे निकलेगा। तो जैसे ही inter ka result या तो तेईस को या चौबीस को जारी होता है, उसके तुरंत बाद मैट्रिक वालों का भी Toppers verification 2024 का शुरू कर दिया जाएगा और उनका रिजल्ट भी 31 मार्च हो या फिर 5 अप्रैल हो, या तो 31 मार्च तक आ गया तब तो ठीक, ना तो 5 अप्रैल तक समझिए कि मैट्रिक का रिजल्ट भी आ जाएगा। तो ये दोनों रिजल्ट के आने की डेट की बात हो गई। अब रही बात कि इन दोनों रिजल्ट्स के आने के बाद हम रिजल्ट चेक कैसे करेंगे, क्योंकि होता क्या है ना कि रिजल्ट आने के साथ ही जो bihar board का सर्वर है यानी कि वेबसाइट काम करना बंद कर देता है। बच्चे रिजल्ट जानने की उत्सुकता में रहते तो हैं लेकिन वेबसाइट नहीं खुलता, पोर्टल नहीं खुलता, लिंक काम नहीं करता, तो ऐसी स्थिति में बड़ी समस्या हो जाती है। तो रिजल्ट चेक करने के लिए मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं कि जिसमें आप सर्वर बिजी होने पर भी, यानी सर्वर कितना भी ओवरलोड क्यों ना हो, फिर भी आप रिजल्ट बड़े आराम से चेक कर पाएंगे। मैं वो तरीका बताने वाला हूं, वो उसके लिए आपको थोड़ा सा अगले वीडियो का इंतजार करना होगा। रिजल्ट चेक करने के लिए बिल्कुल टेंशन फ्री रहें। जैसे ही रिजल्ट जारी होगा हमारे चैनल से भी रिजल्ट लाइव चेक किए जाएंगे, उसमें भी आपको बिल्कुल निश्चिंत रहना है। बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट मैं खुद भी देखूंगा, आप लाइव समय हमारे चैनल पर देख पाएंगे, स्क्रीन पर अपने देख पाएंगे। तो ये सब वक्त आने पर फिलहाल रिजल्ट के बारे में काफ़ी स्थिति साफ हो गई है। रिजल्ट चेक कैसे करें inter का, मैट्रिक का रिजल्ट कैसे चेक करना है, ये सारी चीज़ों के लिए भी वीडियो आने वाले हैं। यही नहीं, मैट्रिक पास करने के बाद inter में एडमिशन कैसे कराएंगे, कौन कौन सी सावधानियां रखनी है, या फिर inter पास करने वाले ग्रेजुएशन में एडमिशन कैसे कराएंगे, कौन कौन सी सावधानियां रखनी है, किसको कौन सा सब्जेक्ट चुनना चाहिए, कौन सा फैकल्टी चुनना चाहिए, कौन अच्छा है, किसके क्या फायदे हैं, ये सारी चीज़ों के लिए भी वीडियोज आने वाले हैं। किसको कितना पैसा मिलता है पास करने पर, अभी बहुत कुछ आने वाला है। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।